Hello students, welcome to my class. आप सभी का स्वागत है बच्चों मेरे इस सेशन में। प्रीवियस क्लास में मैंने आपको थियरीज जो Chemical Bonding की है वो सारी बता दी थी। उसमें मैंने एमओटी आपको बता दिया था, वीवी थ्योरी बता दी थी, sigma and pi bond formation, then, uh, VSEPR theory बताई थी, फॉर्मल चार्जेस। आई होप आप ये सब चीज़ें याद हैं, आपको याद होगी। बेसिकली इस, इसमें जो है आपके क्वेश्चंस आते हैं बॉन्ड ऑर्डर से, एमओटी से और हाइब्रिडाइजेशन से। मोस्ट टारगेटेड जो क्वेश्चंस होते हैं इनसे ही आते हैं। तो अगर इन टॉपिक्स को आपने बहुत अच्छे से कर लिया then definitely you can get marks. Means अब दो क्वेश्चन आए तो एट मार्क्स मिलेंगे आपको, तीन क्वेश्चन आए तो ट्वेल्व मार्क्स मिलेंगे, मतलब नेगेटिव मार्किंग होने के चांसेस बहुत कम होते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं। देखो किस टाइप के NEET एग्जामिनेशन के पैटर्न के जो क्वेश्चंस आते हैं। Look at now, look at look at the thing, wait for a moment. जो कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन होते हैं उसमें किस तरह से आते हैं क्वेश्चन एक बार समझ ले बच्चों। क्वेश्चन है in the formation of N two plus, ध्यान देना, N two plus from N two the electron is removed, यानी एन टू से अगर एन टू प्लस आपको बनाना है तो जो वो इलेक्ट्रॉन होगा वो किस ऑर्बिटल से रिमूव होगा, सिग्मा, पाई, सिग्मा स्टार या पाई स्टार। देखो ऐसे क्वेश्चनों का अप्रोच करने का सबसे बड़ा तरीका, अच्छा तरीका होता है, आपको पता है एकदम पूरा अच्छे से ओपन कर लो। एन टू मतलब क्या, फोर्टीन इलेक्ट्रॉन सिस्टम है, बिल्कुल सर जी फोर्टीन इलेक्ट्रॉन सिस्टम है। फोर्टीन इलेक्ट्रॉन सिस्टम के लिए जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है, याद करो मैंने क्या बताया था सर जी, sigma one S, sigma star one S होता है क्या, then sigma two S, sigma star two S, then pi two P X equal to pi two P Y, then आता है आपका क्या सिग्मा टू पी जेड, then क्या आता है pi star two P X equal to pi star two P Y. यही तो होता है सो ऑन, यानी इधर से इधर जाके एनर्जी क्या हो रही है आपकी, बढ़ रही है। बहुत अच्छी बात है। फोर्टीन इलेक्ट्रॉन सिस्टम के लिए होता है। अगर मैं सिक्सटीन ऑक्सीजन की बात करूं, ओ टू एन टू की सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन सिस्टम की, तो उस जगह पे यहां पे क्या होता है, याद करो मैंने बताया था ये वाला चेंज हो जाता है, ये पाई वाले ऊपर चले जाते हैं और सिग्मा वाले क्या आते हैं, नीचे आ जाते हैं। और इन चीज़ों को क्यों होते हैं, याद करो मैंने बताया था, इसके लिए एच ओ एम ओ थ्योरी आती है, highest occupied molecular orbital theory.
और L O M O theory आती है, lowest occupied molecular orbital theory. क्यों इसी का बताता है ना बच्चों, सी ए सी ओ प्लस का जो बॉन्ड ऑर्डर होता है वो एक्सेप्शनल होता है, जो मैंने टेक्निक बताई थी उससे नहीं होता, क्योंकि इसमें ऑक्यूपाइड मॉलिक्यूलर इंटरेक्शन बदल जाता है। तो खैर उनकी बात नहीं जाता हूँ। N two fourteen electron system है तो फिल करना शुरू हो जाएगा। तो मैं लिखूंगा sigma one S two, sigma star one S two, sigma two S two, sigma star two S two, one one. अब टू एंड टू कितने हो गए, बढ़ गए two two four two six two eight two ten two twelve, बचे कितने two, sigma two P Z. काम कंप्लीट। अब एन टू से एन टू प्लस बना, कब बनेगा? जब ये इलेक्ट्रॉन एक कम हो जाएंगी, यही तो होगा बच्चा। यानी एन टू प्लस में कितने इलेक्ट्रॉन सिस्टम है, थर्टीन इलेक्ट्रॉन सिस्टम है। तो इलेक्ट्रॉन निकला कहां से, two two four two six two eight two ten two twelve, यानी अब यहां पे थर्टीन और फोर्टीन इलेक्ट्रॉन है इस जगह पे, बिल्कुल इस जगह पे, रुको कलर कर देता हूं ताकि आपको थोड़ा समझ में आ जाए। बिल्कुल इस जगह पे आपका क्या फोर्टीन इलेक्ट्रॉन सिस्टम है, यानी थर्टीन और फोर्टीन यहीं पे, यानी जो इलेक्ट्रॉन निकलेगा इसी सिग्मा से तो निकलेगा, तभी तो बन जाएगा क्या sigma two P Z one N two plus के केस में। एन टू प्लस के केस में यहां तक तो बिल्कुल सेम रहेगा, लेकिन प्लस में यहां पे दो के जगह एक इलेक्ट्रॉन होंगे। तो कहां से निकला, सिग्मा ऑर्बिटल से। कहां से निकला जल्दी बता दो, सिग्मा से। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, ए ऑप्शन। क्या कोई प्रॉब्लम वाली बात है? नहीं। इसको तो डायरेक्टली भी कर सकते हो तुरंत करके, इतना लिखने की क्या जरूरत होती है। सिंपल सी पता है एन टू सिस्टम है, एन टू फोर्टीन इलेक्ट्रॉन सिस्टम है, तो डायरेक्ट लिख लोगे कि यहाँ पे आके रुकेगी सिग्मा टू पी जेड पे, क्योंकि ये फॉर्मेट है। और टू पी नहीं, लास्ट इलेक्ट्रॉन निकला कहाँ से, टू पी जेड से ही तो निकला, यानी सिग्मा से निकला। क्या कोई दिक्कत वाली बात है? तो क्वेश्चन नंबर वन का जो ऑप्शन होगा वो A option is the correct. अब मैं इसको रब करता हूं बच्चों और बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number two. Question number two क्या है देखो, in which of the following pairs of molecules both the species are not likely to exist. कहता है कि both the species not likely to exist. याद करो मैंने एमओटी में आपको बताया था, क्या बताया था कि सर आपने ये बताया था हमें, दैट इज अगर बॉन्ड ऑर्डर, अगर आपके बॉन्ड ऑर्डर की वैल्यू जीरो हो जाए या नेगेटिव हो जाए तो वो मॉलिक्यूल एग्जिस्ट नहीं करते, और जितना ज़्यादा बॉन्ड ऑर्डर स्टेबिलिटी क्या होगी? उतनी ज़्यादा। बॉन्ड ऑर्डर कम तो स्टेबिलिटी क्या हो जाती है बच्चों? कम होने लगती है। क्या कोई दिक्कत नहीं, उसको तोड़ना आसान हो जाता है। क्या कोई दिक्कत वाली बात है? अब चेक करो किसका बॉन्ड ऑर्डर लोएस्ट है और जीरो के अप्रोच में है। अगर मैं बात करूं H2 प्लस की तो बोलो हाइड्रोजन में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? दो। H2 में एक हाइड्रोजन में एक इलेक्ट्रॉन होते हैं तो H2 में कितने होंगे? दो इलेक्ट्रॉन। प्लस की बात करूं तो ओनली वन इलेक्ट्रॉन सिस्टम हो गया, तो इसके लिए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा? सिग्मा वन एस वन। बिल्कुल। अब इसका बॉन्ड ऑर्डर बताओ, bond order is equal to one by two N B minus N A होता है क्या? एन ए मतलब नंबर, एन बी मतलब नंबर ऑफ बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन एक है, एंटी बॉन्डिंग कुछ भी नहीं है, तो बॉन्ड ऑर्डर क्या हो जाएगा? वन बाई टू, यानी एच टू प्लस का बॉन्ड ऑर्डर आ गया वन बाई टू। और अगर मैं मानूं हीलियम टू प्लस की चेक करूं, टू माइनस है ना, अच्छा हीलियम के ए, कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? दो। हीलियम टू के कितने होंगे? फोर इलेक्ट्रॉन। टू माइनस मतलब दो और ज़्यादा, यानी सिक्स इलेक्ट्रॉन सिस्टम है। क्या कोई दिक्कत वाली बात है? नहीं। तो इस केस में बॉन्ड ऑर्डर क्या हो जाएगा? One by two N B minus N A. Yes sir जी, बिल्कुल N B minus N A. चलो सिक्स इलेक्ट्रॉन सिस्टम है तो इसको कैसे फिल करेंगे जल्दी से बता दो। इसको फिल करेंगे sir sigma one S two, sigma star one S two, sigma two S two, sigma star two S two. देखो फिल हो गया क्या? टू टू फोर टू सिक्स ज़्यादा हो गया, यानी यहीं तक हम फिल कर लेंगे, टू टू फोर टू सिक्स। चलो बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन कितने हैं? टू और टू फोर। स्टार मतलब एंटी बॉन्डिंग होते हैं पता है ना, one by two four minus two. क्या कोई दिक्कत वाली बात है? एंटी बॉन्डिंग में दो ही इलेक्ट्रॉन है। चलो फोर माइनस टू कितना हो जाएगा? टू, तो बॉन्ड ऑर्डर कितना हो जाएगा? वन। देखो इनके इनके कोई फिक्स बॉन्ड ऑर्डर है, जीरो नहीं है और नेगेटिव नहीं है, तो ये वाला ऑप्शन तो आपका करेक्ट नहीं है। चलो अब एच टू माइनस की बात करूं मैं, एच टू माइनस और क्या बचा है? Helium two plus. Helium two two minus की तो मैंने बात कर ही ली, इसका बॉन्ड ऑर्डर तो मैंने ढूंढ ही लिया है, छः सिक्स इलेक्ट्रॉन सिस्टम है, तो इसका तो बी ओ मैंने अभी जस्ट ढूंढा है, वो वन है। क्या कोई प्रॉब्लम वाली बात है? एच टू माइनस में कितने इलेक्ट्रॉन है? हाइड्रोजन में दो होते हैं और एक माइनस मतलब तीन इलेक्ट्रॉन सिस्टम है, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसे लिखेंगे? Sigma one S two sigma star one S one, यही तो हो जाएगा। चलो तो अब इसका बॉन्ड ऑर्डर कैसे ढूंढेंगे? Bond order is equal to one by two N B minus N A. चलो अच्छी बात है, तो one by two N B क्या है जल्दी बता दो, टू, एन ए कितना है? वन, टू माइनस वन वन होता है, वन बाई टू इंटू वन यानी वन बाई टू। तो भैया एच टू माइनस का भी बॉन्ड ऑर्डर वन बाई टू और एच टू प्लस का बॉन्ड ऑर्डर क्या हो जाएगा आपका वन। तो इस केस में बॉन्ड ऑर्डर इनके फिक्स है तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा। अब थर्ड वाले मैं इस तरफ आ सकता हूँ क्या?
Is it visible? चलो अब मैं थर्ड ऑप्शन देख लूं, एच टू टू प्लस की मैं बात करूं और हीलियम टू की मैं बात करूं। अच्छा, एच टू टू प्लस की मैं बात करूं तो हाइड्रोजन में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, मतलब एच टू की बात करूं, हाइड्रोजन में एक इलेक्ट्रॉन, दो हाइड्रोजन तो टू इलेक्ट्रॉन, उसमें से दो निकल गए तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इसमें क्या है भैया, जीरो है। जब जीरो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन हो गए तो बॉन्ड ऑर्डर भी अपने आप क्या हो जाएगा, जीरो ही तो होगा। अगर हीलियम टू की बात करूं तो भैया इसमें टोटल इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, फोर, तो बॉन्ड ऑर्डर का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, सबको पता है, one by two N B minus N A. और इसको लिखते कैसे हैं, sigma one S two sigma star one S two. चलो एन बी मतलब नंबर ऑफ बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन कितने हैं, टू, और एंटी बॉन्डिंग कितने हैं, टू, टू माइनस टू क्या हो गया, जीरो। तो इस केस में इसका भी बॉन्ड ऑर्डर जीरो, इसका भी, जब बॉन्ड ऑर्डर जीरो हो जाए तो वो मॉलिक्यूल एग्जिस्ट नहीं करता। तो केस आपको समझ में आ चुका है। अगर ये वाला, अब एच टू माइनस की बात करूँ तो मैंने बताया था एच टू माइनस का बॉन्ड ऑर्डर अभी निकाला था वन बाई टू होता है, तो ये वाला ऑप्शन नहीं होगा। तो इस क्वेश्चन में कौन सा करेक्ट ऑप्शन है जल्दी बता दो, C is the correct option. इतने लेंदी पे तो जाना नहीं है, जल्दी जल्दी आपको करना है। याद करो मैंने टेबल बताया था, याद है, टू फोर सिक्स एट टेन, वो वाला टेबल यूज करना, अभी यूज करना। ये तो मैंने जस्ट अभी आपको एक्सप्लेनेशन कर रहा हूं, इतना समय नहीं मिलता एग्जामिनेशन में, जस्ट हार्डली एक मिनट रखो और क्वेश्चन को सॉल्व कर दो। मैंने सबकी शॉर्ट टेक्निक बना बता रखी है, तो इसलिए अप्रोच आपका सटीक होना चाहिए। क्वेश्चनों के सॉल्यूशन आप मेरे मत देखो, खुद खुद कोशिश करो। अगर फिर भी कोई डाउट हो तो मुझे मेल कर दो, मैं आपका डाउट को फिर क्लियर कर दूंगा, है ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए। चलो अब मैं बात करता हूं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। क्या है क्वेश्चन नंबर थ्री, देखो, the ion that is isoelectronic with CO. ये तो बहुत आसान है। क्या क्वेश्चन है, आइसोइलेक्ट्रॉनिक क्या होता है जल्दी बता दो। तो आइसोइलेक्ट्रॉनिक सबको पता है, आइसोइलेक्ट्रॉनिक वो स्पीसीज होते हैं जिसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, सेम, आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज। चलो आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज के लिए क्या होते हैं, same number of electrons, electrons बिल्कुल क्या होते हैं, सेम होते हैं। क्या कोई प्रॉब्लम वाली बात है? नहीं। अच्छा अगर मैं सीओ की बात करूं, सीओ है ना, चलो सीओ की अगर मैं बात करूं तो सीओ के कितने होते हैं, सिक्स, ऑक्सीजन के कितने होते हैं, एट, यानी ये फोर्टीन इलेक्ट्रॉन सिस्टम है। तो बताओ बाकी ऑप्शन में से किसके पास फोर्टीन इलेक्ट्रॉन है। अगर मैं बात करूं सी एन माइनस की तो सी का कितना होता है सिक्स, एन का कितना होता है सेवन, और माइनस वन मतलब एक इलेक्ट्रॉन यानी सी एन माइनस में 14 इलेक्ट्रॉन। तो ये ऑप्शन तो आ गया, बाकी भी चेक करके देख लें। O2 प्लस की, वैसे चेक करने की जरूरत नहीं है, सिंगल ऑप्शन करेक्ट होते हैं। चलो फिर भी O2 प्लस की, O2 में कितने होते हैं, two into eight minus one, यानी कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, 15 इलेक्ट्रॉन सिस्टम हो गए। अब मैं बात करूं O2 माइनस की, O2 माइनस मतलब two into eight plus one, यानी क्या हो जाएगा, 17 इलेक्ट्रॉन सिस्टम। और N2 प्लस की मैं बात करूं तो N2 प्लस में होता है two into seven minus one, यानी 13 इलेक्ट्रॉन। तो बोलो किसमें 14 इलेक्ट्रॉन, बिल्कुल सेम है, सी एन माइनस में देखो 14 इलेक्ट्रॉन सेम है। तो बिल्कुल मैं कह सकता हूं कि क-, क्वेश्चन नंबर 3 का जो आंसर होगा वो ए ऑप्शन है। Am I right? Yes sir, you are absolutely right. चलो मैं इसको रब कर देता हूं बच्चों और आगे बढ़ जाते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4। क्या है क्वेश्चन नंबर 4, एक बार हम इसको देख लेते हैं। चलो इनॉल फॉर्म, आपको पता है कीटो और इनॉल फॉर्म टॉटोमर्स होते हैं। चलो enol form contains the following. अच्छा इनॉल फॉर्म क्या होता है इस चीज को समझो बच्चों। जैसे मैंने लिख दिया C H three C double O C H three, ये क्या है, एसीटोन है, कीटोनिक फॉर्म है, कीटोन्स हैं। चलो अब इस केस में अगर सफलिंग होती है, आपको पता है पार्शियल चार्ज आ जाएगा, ये बॉन्ड यहाँ मूव करेगा और तो यहाँ पे जो होता है वो तो मैकेनिज्म है, या माइनस या प्लस का साइन। तो इनॉल फॉर्म में क्या होता है, ये हाइड्रोजन जो होता है वो आ जाता है, ये डबल बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हो जाता है और यहाँ पे OH आ जाता है। तो इन ऑल जैसे कैसे होता है वो देखो, इसको हमने ऐसे लिख दिया C S three C double bond O C H three. अब ये डायनामिक इक्विलिब्रियम में होते हैं तो इनॉल ऐसे होता है C S three C O H and double bond C H two. इसके लिए रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है जो आप ऑर्गेनिक में पढ़ोगे, तो इसलिए मैं उस पर ज़्यादा समय बर्बाद नहीं किया। किट कीटोन इन ऑल, इन मतलब डबल बॉन्ड, ऑल मतलब अल्कोहल। चलो अब पूछता है कि इनॉल फॉर्म में कितने सिग्मा बॉन्ड होंगे, कितने पाई बॉन्ड होंगे, गिन लें। चलो इसको ओपन कर देता हूं मैं, ये इस तरीके से लिख सकते हैं, 1 2 3, देन सी ओ और एच डबल बॉन्ड सी एक और एक दो। क्या कोई प्रॉब्लम वाली बात है? कितने सिग्मा बॉन्ड है गिनो, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 सिग्मा और एक पाई बॉन्ड। डबल बॉन्ड में एक सिग्मा और एक पाई होता है, तो काउंट करके देखो कौन सा ऑप्शन सही है। 9 sigma and 1 pi bond, lone pair of electron है नहीं है, तो भैया आंसर हो जाएगा 9 sigma 1 pi bond and 2 lone pair. अच्छा लोन पेयर इस जगह पे है ना, ये वाला two lone pair of electron. क्या कोई प्रॉब्लम वाली बात है? नहीं। ये वाला इस जगह पे लोन पेयर नहीं है, इस जगह पे तो लोन पेयर है, तो इसको भी काउंट कर लिया है, तो आंसर हो जाएगा nine sigma one pi and two lone pair of electron. तो क्वेश्चन नंबर फोर का जो ऑप्शन है that is the A option. चलो बच्चों मैं इसको रब करता हूँ और आगे बढ़ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या है उस चीज़ को समझ लो। क्वेश्चन नंबर फाइव की मैं बात करूं, which one among the following does not have hydrogen bond. अच्छा, हाइड्रोजन बॉन्ड क्या किसके बीच में बनता है? सबको पता है हाइड्रोजन बॉन्ड बनता है हाइड्रोजन और मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के बीच में, most electronegative atom like fluorine, nitrogen and oxygen. जैसे अगर मैं बात करूं एच एफ में तो आपको पता है ये एच और दूसरे के एच में ये जो बॉन्ड होता है यही तो होता है हाइड्रोजन बॉन्ड, पढ़ाया था आपको बिल्कुल। अगर मैं बात करूं एच टू ओ में तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी। अगर मैं बात करूं एन एच थ्री में हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी। अगर मैं बात करूं C six H five O H में फिनॉल की, इसमें भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी। अगर मैं बात करूं C S three C double O H की तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी। क्या कोई प्रॉब्लम वाली बात करूं? अगर मैं लिखता हूं एस सी एल तो इसमें क्या हाइड्रोजन बॉन्ड होगा क्या? नहीं होगा। क्यों? सी एल की भी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा ही होती है, ठीक है, लेकिन फिर भी सी एल, एस सी एल मतलब सी एल और हाइड्रोजन इनके बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं बनती। ये का क्यों नहीं बनती? क्योंकि सी एल का साइज जो होता है बड़ा होता है, ड्यू टू लार्ज साइज, याद रखना। नाइट्रोजन और क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑलमोस्ट सेम होती है। नाइट्रोजन का साइज छोटा होने की वजह से अमोनिया में हाइड्रोजन बॉन्ड होता है, लेकिन Cl का साइज बड़ा होने से HCl में हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं होता। लेकिन यही Cl अगर ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल में दिखे, ऑर्गेनिक कंपाउंड में अगर आपके कंपोनेंट में दिखे, तो याद रखना ये इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्ड बना सकते हैं। इंट्रा, इंटर नहीं, इंट्रा इंटर मैंने बताया था, इंट्रामोलिकुलर एच बॉन्ड जो ऑर्गेनिक कंपाउंड में होता है। और बाकी इसमें ये सब क्या है, इंटरमोलिकुलर है। ये इसमें भी क्या होगा, इंटरमोलिकुलर होगा। क्या इसमें भी क्या होगा, इंटरमोलिकुलर। लेकिन अगर इस तरीके से मैं लिख दूं भैया, यहाँ ओ एच लगा दूं और यहाँ एन ओ टू लगा दूं, तो भैया इस जगह पे इंट्रामोलिकुलर, ये एन और इस एच के साथ बन सकता है। क्या कोई दिक्कत वाली बात है? तो इस इन सारे केसेस में इंट्रा बनते हैं। तो इसी जगह पे अगर क्लोरीन हो तब तो इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग बन जाएंगे, लेकिन otherwise due to large size जो है क्लोरीन और हाइड्रोजन के बीच में आपका हाइड्रोजन बॉन्ड बनने के चांसेस नहीं होते। तो भैया फिनॉल में भी बनेगा, लिक्विड में भी बनेगा, वाटर किस में नहीं बनेगा, एच सी एल में। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का जो आंसर है वो है डी ऑप्शन। क्या कोई प्रॉब्लम वाली बात है? नहीं। ये सारी चीज़ें मैंने लेक्चर्स के ड्यूरिंग आपको कंप्लीट कर दी थी, फिर भी मैं साथ-साथ आपको थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन भी कर रहा हूँ। चलो अगर मैं आगे बढ़ जाता हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूँ तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में आ जाओ। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कहता है बच्चों, देखो the C L C, C L C C L angle in one one two two tetrachloroethene and tetrachloromethane respectively. अच्छा पहले तो वन वन टू टू टेट्राक्लोरोइथीन बना लो। टेट्राक्लोरोइथीन एक दो, ओके, टेट वन वन टू टू, अच्छा इथीन है यानी डबल बॉन्ड है, यानी ये क्लोरीन है, ये है वन वन टू टू, यही तो है टेट्राक्लोरोइथीन, बहुत अच्छा। और टेट्राक्लोरोमीथेन यानी सी सी एल फोर बोला है क्या, ये सी एल, ये सी एल, ये सी एल एंड ये सी एल, यही तो बात है। चलो अब गिन इस पे हाइब्रिडाइजेशन ढूंढो तो एक सिग्मा, दो और तीन सिग्मा, ये वाला सिग्मा है तो ये वाला क्या पाई, तीन सिग्मा बॉन्ड है तो इस कार्बन में हाइब्रिडाइजेशन क्या है एस पी टू, इसमें भी एक सिग्मा, एक सिग्मा और एक सिग्मा, तीन सिग्मा है तो हाइब्रिडाइजेशन एस पी टू। जब हाइब्रिडाइजेशन एस पी टू होता है तो सबको पता है बॉन्ड एंगल कितने डिग्री का होता है, वन ट्वेंटी डिग्री का। बॉन्ड एंगल कितने डिग्री का होता है, वन ट्वेंटी डिग्री का होता है। क्या कोई दिक्कत वाली बात है? थोड़ा सा वेट कर जाओ। अब अगर इसमें मैं बात करूं तो कितने सिग्मा है, एक दो तीन और चार सिग्मा, हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा एस पी थ्री। जब हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री है तो आपको पता है बॉन्ड एंगल किसके इक्वल होता है, वन जीरो नाइन डिग्री ट्वेंटी एट मिनट के आसपास होता है। तो भैया वन वन टू टू ट्राई, उम, टेट्राक्लोरोइथीन में बॉन्ड एंगल कितना है वन ट्वेंटी और टेट्राक्लोरोमीथेन में बॉन्ड एंगल क्या वन जीरो नाइन डिग्री ट्वेंटी एट मिनट यानी वन जीरो नाइन पॉइंट फाइव डिग्री के आसपास। तो आंसर क्या होगा वन ट्वेंटी एंड वन जीरो नाइन पॉइंट फाइव डिग्री के आसपास। ठीक है, थोड़ा, अ, थोड़ा, थोड़ा सा एंगल, अ, वेरी करेगा क्योंकि यहाँ पे हाइड्रोजन नहीं है, क्लोरीन है। क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाइड्रोजन से बहुत ज़्यादा होती है, जिसके चलते थोड़ा सा एंगल वेरी करके वन जीरो नाइन पॉइंट फाइव डिग्री हो जाएगा। याद करो मैंने ये भी बताया था मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होंगे तो अब क्या होगा, ये सारी चीज़ें मैंने आपको डिस्कस की थी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा वन ट्वेंटी डिग्री एंड वन जीरो नाइन पॉइंट फाइव डिग्री। क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो ऑप्शन है वो है आपका ए ऑप्शन। चलो बच्चों अब मैं इसको रब कर देता हूँ और आगे बढ़ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो देखो क्वेश्चन नंबर सेवन है, क्या है the geometry of H two S. ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है। और डायपोल मोमेंट, अच्छा पहले तो आपको एच टू एस सबको पता है, एच टू एस का नॉर्मल हाइब्रिडाइजेशन अगर ऐसे तो लिखते हैं एच टू एस का, ये तो हम जानते ही हैं, क्यों ऐसा होता है? क्योंकि सल्फर के पास दो इलेक्ट्रॉन पेयर वेस्पार थ्योरी लग जाती है, जिसके चलते कंट्रैक्शन हो जाता है। और अगर नॉर्मल से हम हाइब्रिडाइजेशन ढूंढे तो एक्स इज इक्वल टू क्या होता है, one by two, valence electron sulphur का क्या होता है सिक्स, मोनोवैलेंट एटम कितने हैं टू, तो भैया six plus two eight, eight one by two into eight यानी फोर। एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी four, x is equal to four हो जाएगी, तो हाइब्रिडाइजेशन कितना हो जाएगा आपका एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन हो जाएगा। लेकिन लोन पेयर होने की वजह से इसका एंगल क्या हो जाएगा कम, यानी शेप कैसा दिखेगा, एंगुलर दिखेगा। अब आपको पता है लोन पेयर है यानी ये सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर तो नहीं है, सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर नहीं है तो डायपोल मोमेंट कभी भी जीरो नहीं हो सकता। तो हाइब्रिडाइजेशन sp3, वेस्पार थ्योरी में lone pair lone pair repulsion ज़्यादा होने की वजह से एंगल थोड़ा डिक्रीज करेगा, इसलिए शेप टेट्राहाइड्रल नहीं दिख के क्या होगा एंगुलर, जैसे वाटर का बेंड शेप होता है ना, बिल्कुल उसी तरीके से एंगुलर होगा और डायपोल मोमेंट जीरो नहीं होगा क्योंकि सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर नहीं है। तो क्या होगा angular and non zero dipole moment. क्या कोई प्रॉब्लम वाली बात है? नहीं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का जो ऑप्शन होगा वो ए और A is the correct option. Am I right? Yes sir, बिल्कुल देख लो। चलो बच्चों अब मैं इसको रब करता हूं और आगे बढ़ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट की तरफ हम बढ़ चलते हैं। क्या है क्वेश्चन नंबर एट, थोड़ा उसको भी हम समझते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर एट में दिया हुआ है which contains both polar and non polar. Ionic bond नहीं बोला बच्चों, पोलर एंड नॉन पोलर बोला है। अच्छा बोथ, अगर मैं बात करूं एन एच फोर सी एल की, देखना ध्यान से समझना, एन एच फोर सी एल की, तो ये एन एच फोर सी एल कैसे होता है, N H four plus and C L minus, यही तो होता है। इसमें तो आयनिक बॉन्ड है बिल्कुल। अगर मैं बात करूं एस सी एन की तो ये बनता है एच प्लस और सी एन माइनस, इसमें भी आयनिक है लेकिन नॉन पोलर तो है नहीं बिल्कुल। अच्छा अगर मैं बात करूं एच टू ओ टू की, अच्छा H two S, H two O two का शेप कैसा होता है, इसी तरह से तो होता है, ओपन बुक स्ट्रक्चर। अब आपको मैं बात करूं यहाँ पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस है तो इस पे डेल्टा प्लस और इस पे डेल्टा माइनस आएगा। अब इस पे भी डेल्टा प्लस और इस पे डेल्टा माइनस आएगा, तो यानी ये वाला जो है आपका क्या है पोलर और ये वाला आपका क्या है पोलर। लेकिन ये दोनों देखो जब सेम होते हैं तो सेम के केस में क्या आता है, नॉन पोलर आता है। तो एच टू ओ टू में पोलर भी है और नॉन पोलर बॉन्ड भी है, तो कौन सा आंसर हो जाएगा जल्दी बता। एस सी एन में समझ में आ गया ना बच्चों, एस सी एन में नॉन पोलर वाले कोई चांस नहीं है, सारे पोलर हैं। एन एच फोर प्लस में भी, एन एच फोर प्लस को कैसे लिखते हैं भैया, ये एच है, ये एच है और ये एच है और इस तरीके से जाता है एच, और ऊपर लिखते हैं प्लस और ये सी एल माइनस। तो कहाँ पे है नॉन पोलर कैरेक्टर तो नहीं है कहीं, सब जगह फिक्स डायपोल मोमेंट है, लेकिन यहाँ पे सिमिलर होने की वजह से ये नॉन पोलर है। तो आंसर क्या हो जाएगा एच टू ओ टू। और अगर मैं सी एच फोर की बात करूं तो सी एच फोर में नेट डायपोल मोमेंट क्या होता है जीरो, यानी सारे क्या हैं नॉन पोलर हैं, यानी पोलर इसमें नहीं है, नॉन पोलर है। तो आंसर सिर्फ और सिर्फ क्या हो जाएगा H two O two. तो क्वेश्चन नंबर एट का जो आंसर होगा वो हो जाएगा सी ऑप्शन। चलो बच्चों समझ में आ गया क्या? बिल्कुल क्वेश्चन ज़्यादा टफ नहीं होते, it's up to your knowledge. अच्छा चलो आप थोड़ा सा मेरी बात समझो, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते। क्या है, PCl5 exist and NCl5 does not. ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, पी ब्लॉक एलिमेंट्स में भी आप पढ़ोगे क्लास ट्वेल्व में। आपको पता है कि अगर मैं पी का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख देता हूं तो मैं क्या लिखता हूं, के एल एम टू एट फाइव। अगर नाइट्रोजन का मैं लिखता हूं तो मैं लिखता हूं के और एल के केस में टू और फाइव। क्या कोई प्रॉब्लम वाली बात है? अब आपको पता है के में जो सबसेल होते हैं वो एस, एल में जो सबसेल होते हैं एस और पी। अगर एम की बात करूं तो इसमें होते हैं एस, पी और डी, यानी फास्फोरस में वैकेंट डी ऑर्बिटल होते हैं, लेकिन नाइट्रोजन में वैकेंट, क्योंकि लास्ट इलेक्ट्रॉन कहाँ जाता है, एल सेल में, एल सेल में डी सबसेल नहीं होते, यानी एन में जो होते हैं वैकेंट डी ऑर्बिटल नहीं होते या डी सबसेल नहीं होते, जिसके चलते ये अपनी कोवैलेंसी को एक्सटेंड नहीं कर सकता। अगर कोवैलेंसी को एक्सटेंड नहीं कर सकता तो एन सी एल थ्री बन सकता है, लेकिन एन सी एल फाइव बनने के चांसेस नहीं होते। लेकिन फास्फोरस में आपको पता है लास्ट इलेक्ट्रॉन एम सेल में जाता है और एम में वैकेंट डी सबसेल हैं। वैकेंट डी सबसेल होने की वजह से पी सी एल फाइव अपनी कोवैलेंसी एक्सटेंड कर सकता है, इसीलिए पी सी एल थ्री भी बनता है और पी सी एल फाइव भी बनता है। इस चीज़ को हमेशा याद रखना। लेकिन आपको पता है पी सी एल फाइव को हीट करते हैं, गर्म करेंगे तो बनेगा P C L three plus C L two. ऐसा क्यों? क्योंकि इसमें याद करो सिडबिग और सजडन कंसेप्ट बताया था, सिंगलेट लिंकेज, दो क्लोरीन सिंगलेट लिंकेज से जुड़े होते हैं जो इजीली गर्म करने पे टूट जाते हैं और बनता क्या है, सी एल टू। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, nitrogen has no vacant d orbital. क्या कोई प्रॉब्लम वाली बात है? बेस्ट ऑप्शन एक्सप्लेनेशन है। क्वेश्चन नंबर नाइन का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए ऑप्शन। चलो बच्चों अब इसको मैं रब कर देता हूं, इजीली आपसे बन जाएगा। अब आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन। ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है, जीओसी में आप पढ़ते हो भैया, दो तरह की चीज़ें होती है, एक होता है फ्री रेडिकल, एक होता है कार्बोकेटायन और एक होता है कार्बोएनायन। अगर मैं सी एस थ्री की बात करूं तो हाइब्रिडाइजेशन अगर ढूंढ लूं तो नॉर्मल केस में आ जाओ, नॉर्मली मेथड से वन बाई टू, कार्बन के कितने होते हैं सिक्स, हाइड्रोजन के कितने होते हैं three minus one, six plus three minus nine. क्या मैं सही बता रहा हूँ? कार्बन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन लेते हैं फोर लेते हैं। क्या कोई दिक्कत वाली बात है? कार्बन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होता है? फोर होता है, तो वह four plus three seven, seven minus one कितने हो जाएंगे? सिक्स, यानी हो जाएगा थ्री। एक्स की वैल्यू हो गई थ्री, तो हाइब्रिडाइजेशन हो जाएगा एस पी टू। अगर हाइब्रिडाइजेशन एस पी टू है बच्चा तो वो कैसा दिखेगा?
ट्रायंगुलर प्लानर दिखेगा, इसी तरह से तो दिखेगा। तो एच थ्री प्लस का, सी एच थ्री प्लस का शेप क्या हो जाएगा बच्चों? ट्रायंगुलर प्लानर हो जाएगा। क्या कोई प्रॉब्लम वाली बात है? नहीं। बहुत इजी इजी क्वेश्चंस आते हैं, ज़्यादा टफ नहीं आते। अगर आपके थ्योरी पे अच्छी खासी होल्ड है, अच्छा खासा कमांड है, तो आप सारे क्वेश्चंस बना सकते हो। But this questions are not enough, ये क्वेश्चन इतने इनफ नहीं है, आपको और भी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। ई बुक में मैंने जो थ्योरीज दी है उसको पढ़ो। अगर कोई डाउट हो तो डायरेक्ट आप मुझसे अप्रोच कर सकते हो। ड्यूरिंग सेशन भी मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस आपको कराए हैं, बहुत सारी थ्योरीज आपको बताई हैं। उन थ्योरीज को अगर आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करो तो I think you can easily solve such kind of questions. So बच्चों, समय आ चुका है आपसे विदा लेने का। Time has come to say bye bye, thank you so much.